मतन मसाला बोटी की रेसिपी शेयर करी हूँ खाने में जो रहेगी बहुती जबर्दस बकरा इत के लिए एक दम स्पेशल रेसिपी है आप इसे नान पराठा या फिर प्लेन राइस के साथ भी सर्फ कर सकते हैं तो चलिए बहुती डिलिशियस एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट जिस स्वाद अनुसार हाफ टेबल स्पुन हल्दी पौडर देबल स्पुन एड़ करेंगे धनिया पौडर देबल स्पुन एड़ करेंगे लाल मिर्ची पौडर हाफ टेबल स्पुन काली मिर्च का पौडर हाफ टेबल स्पुन गरम मसाला पौडर और हाफ टेबल स्पुन भू प्यास कटी हुई एड़ करेंगे साथ हम इसमें एड़ कर देंगे कटा हुआ हरा धनिया और आधा नीमू का रस भी हम इसमें डाल देंगे यह सारी चीज़े जब मिलेगी और मेरिनेट होगी ना तब हमारी मतन मसाला बोटी में बहुत अच्छा टीस्ट आएगा और खाने मे बहुत जबर्दस लगेगी तो चलिए यह सारी चीज़े हमने एड़ की है उसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं और फिर हम इसे कम से कम एक घंटे तक मैरिनेट होने देंगे आप जादा देर के लिए भी मैरिनेट कर सकते हैं तो यह देखिए अच्छे से मैंने मिक जैसे आप देख सकते हलका हलका बॉइल आना शुरू हो गया है तब हम गैस की फेम बिलकुल लो कर देंगे और 20 मिनिट के लिए हम इस तरह से रख देंगे लो फ्लीम के ऊपर लो फ्लीम पर ही हमें पकाना है बीच विच में आप जरूर चेक किज़ेगा नीचे लगतो नह बहुत है तो इसे हम बस एक मिक्स देंगे इस तरह से 20 मिनिट बाद और फिर से हम इसे ढखकर रख देंगे 10 मिनिट के लिए अब हम इसे रखेंगे मीडियम तो लो फ्लीम पर बीच विच में हमें चेक जरूर करते रहना है और यह हो चुके है 10 मिनिट जैसे आप देख सकत मीट मसाला इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा मटन मसाला बोटी में और खाने में भी यह बहुत जबर्दस लगीगी खुश्बुदार सी मटन मसाला बोटी आपकी तयार होगी मसाला दालकर मैंने फिर से 2 मिनिट के लिए भून लिया जैसे आप देख सकते है तेल बहुत अच्छे से रिलीज हो गया है और बस दाल देंगे अब हम कटावा हरा धनिया और यह हमारी रेसिपी सर्फ करने के लिए अब बिल्कुल रेडी है तो गैस की बन कर ली है तो चलिए गर्मा गरम अब इसे कर लेते हैं सर्फ बहुत ही टेस्टी लगती है नान के साथ पाओ के साथ पराथे के साथ यहां पर यह रेखे है गर्मा गरम यह मटला मसाला मसाला मान अब सर्फ कर ली इसाथ में थोड़ा सा गार्निश कर लिए यहां अब बख़ारा एक दम स्पेशल रेसिपी एाप ज़रूस deze स्थी को बहुत पसंद आने वाली रेसिपी है और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे जरूर फीडबैक दीजेगा रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजेगा थैंक्स फर वाचिंग, हैव गुड देग